अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के साथ पीएम नरेंद्र modi की मुलाकात से ठीक पहले चीन ने कैलाश मानसरोवर यात्रा पर रोक लगा दी थी और इसके पीछे उसने सुरक्षा कारणों को जिम्मेदार ठहराया। इतना ही नहीं, modi ट्रंप की मुलाकात से कुछ घंटे पहले sikkim में चीनी सैनिकों ने भारतीय बंकरों को तोड़ा और धक्का मुक्की की। इस घटना का वीडियो भी सामने आया है, जिसमें चीनी सैनिक धक्का मुक्की करते हुए अंधों को भी दिखाई दे जाएं, मगर चीन को ये सब नहीं दिख रहा है। इतना ही नहीं, ड्रैगन के विदेश मंत्रालय ने भारत सरकार से इस मामले की जांच करने की मांग तक कर डाली है। यहां तक तो ठीक था, लेकिन मंगलवार को उसने एकदम धमकी भरे अंदाज में कैलाश मानसरोवर यात्रा जारी रखने के लिए अपनी शर्त पेश कर दी है। चीन ने कहा कि भारतीय सैनिक तुरंत पीछे हट जाएं। भविष्य में कैलाश मानसरोवर यात्रा जारी रखना इस बात पर निर्भर करेगा कि भारत इस टकराव का हल कैसे निकालता है। चीन की फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन लियू क्वांग ने कहा, अपनी क्षेत्रीय अखंडता से हम कभी भी समझौता नहीं करेंगे। उम्मीद है कि भारत भी इसी दिशा में काम करेगा और तुरंत अपने उन जवानों को पीछे हटने के लिए कहेगा जिन्होंने चीन की सीमा में घुसपैठ की है। mansarover यात्रा के संबंध में चीन ने दो टूक कहा है कि आने वाले समय में हमारी नजर इस पर रहेगी कि भारत की ओर से क्या एक्शन लिया जाता है। उन्हें सुरक्षा की स्थिति को मजबूत करने के लिए कदम उठाना होगा। चीन की ओर से यात्रा रोके जाने के चलते nathula darra से कैलाश मानसरोवर जाने वाले 47 श्रद्धालुओं को चीन ने रोक दिया था और उन्हें गंगटोक वापस आना पड़ा था। Team Indilinks.